Factorise eight x cube plus twenty seven y cube plus thirty six x square y plus fifty four x y square. Okay, हमें ये कुछ टर्म्स दी गई हैं एक्सपेंडेड फॉर्म में और हमें उसको Factorise फॉर्म में लिखना है। अब इस तरह के सम्स को हम लोग by splitting the middle term या फैक्टर थ्योरम से सॉल्व नहीं करेंगे, क्योंकि इसमें हमारे पास सिंगल वेरिएबल वाला फंडा नहीं है। इसमें क्या है कि हमें इसको किसी ना किसी algebraic identity के साथ कंपेयर करके फिर इसको सॉल्व करना है। तो कैसे कंपेयर करें? देखो, सबसे पहले तो ये इसको अगर आप ढंग से देखो, यहाँ पे x का एक्सपोनेंट क्या है थ्री, यहाँ पे y का एक्सपोनेंट थ्री, यहाँ पे x का टू y का वन, तो टोटल फिर थ्री, और लास्ट वाले में भी x का वन और y का टू, तो टोटल फिर से थ्री। तो चारों टर्म्स में एक्सपोनेंट कितना मिल रहा है थ्री। टोटल चार टर्म्स हैं, तो इसका मतलब ये किन्हीं दो टर्म्स का क्यूब है, ठीक है। तो इसका मतलब इसको या तो मैं x plus y whole cube की फॉर्म में लिखूंगा या फिर x माइनस वाई, लेकिन x माइनस वाई मैं नहीं लिखूंगा क्योंकि यहाँ प्लस यहाँ प्लस यहाँ प्लस, तो इसका मतलब ये x plus y whole cube की ही फॉर्म का है, ठीक है। अब x plus y whole cube, इसको अगर मैं थोड़ा सा और तरीके से देखूं तो यूजिंग पास्कल ट्रायंगल मैं इसको x cube plus three x square y plus three x y square plus y cube लिख सकता हूँ क्विकली। जैसे ये x minus y whole cube को हमने ऐसे लिखा हुआ है, वैसे मैंने इसको लिख लिया। यानी कि जब आप इसको ओपन करोगे, थ्री एक्स वाई को इससे मल्टीप्लाई करोगे तो थ्री एक्स स्क्वायर वाई हो जाएगा, और इसको जब वाई से मल्टीप्लाई करोगे तो थ्री एक्स वाई स्क्वायर हो जाएगा। इसको क्विकली हम कैसे लिख सकते हैं इसके क्यूब को, वो मैं एक वीडियो में बहुत डिटेल में समझा चुका हूँ। उसको देखना हो तो आप टॉप राइट कॉर्नर में जो लिंक डिस्प्लेड है उसको देख सकते हो। इसको पास्कल ट्रायंगल यूज़ करके हम बड़ी क्विकली लिख सकते हैं। अब इसको मैं इसके साथ कंपेयर करता हूँ, ठीक है। तो x क्यूब की जगह मेरे पास एट एक्स क्यूब है, y क्यूब की जगह ट्वेंटी सेवन वाई क्यूब है। तो इसको कंपेयर करके देखते हैं। इसको मैं लिख सकता हूँ टू एक्स का होल क्यूब, जब मैं इसको खोलूँगा तो two cube x cube, two cube is eight, तो ये वही हो जाएगा। अब twenty seven, twenty seven is three cube, तो ये थ्री वाई का होल क्यूब लिख सकता हूँ मैं इसको। जब ओपन करोगे तो ये फिर से ट्वेंटी सेवन वाई क्यूब हो जाएगा। तो यानी कि अगर मैं इसको इसके साथ कंपेयर करूँ तो x की जगह टू एक्स आ गया, y की जगह थ्री वाई आ गया। तो इसका मतलब ये x square y, x square y वाली टर्म के साथ मैं इसको कंपेयर कर सकता हूँ और एक्स वाई स्क्वायर वाली टर्म को एक्स वाई स्क्वायर वाली टर्म से कंपेयर कर सकता हूँ। तो ये बनेगा क्या, ये बनेगा, ये थ्री एक्स स्क्वायर वाई की फॉर्म को आना चाहिए। तो थ्री तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, sorry it should be plus थ्री तो मैं लिख देता हूँ, लेकिन x की जगह कितना है टू एक्स, तो ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, और y की जगह मेरे पास यहाँ पे क्या है थ्री वाई, तो इसी को अगर मैं थ्री वाई लिखूँ तो अगर आप इसको अब सॉल्व करके देखो तो थ्री, तो ये हो जाएगा थ्री इंटू ये two square is four into x square into ये हो जाएगा थ्री वाई, तो three into three is nine, nine into four is thirty six x square y. तो यही चीज़ आ गई वापस, लेकिन हमने इसको टू एक्स और थ्री वाई की फॉर्म में लिख दिया। सिमिलरली इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ, फिफ्टी फोर को मैं इस फॉर्म में ही लिखूँगा three into x y square, लेकिन इस केस में मेरा x क्या है टू एक्स और y क्या है थ्री वाई का इसका स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, y की जगह थ्री वाई है तो स्क्वायर हो जाएगा। I hope आप कंफ्यूज नहीं हो रहे, मैं दोबारा बता देता हूँ। इन टर्म्स को मैंने इसके साथ कंपेयर किया, यहाँ पे मेरे पास x और y था, लेकिन यहाँ पे x की जगह टू एक्स है और y की जगह थ्री वाई है, दैट्स इट, बाकी कोई चीज़ चेंज नहीं है। इसको भी आप खोल के देख सकते हो, तो ये three into two x into ये हो जाएगा nine y square, three into two is six, six into nine is fifty four x y square, यानी कि फिर से वही चीज़ आ गई, ठीक है। अब x इसमें क्या है, x की जगह टू एक्स और y की जगह थ्री वाई, तो एक्चुअली ये फिर क्या बन गया मेरे पास, ये बन जाएगा x plus y whole cube, x की जगह टू एक्स और y की जगह थ्री वाई का whole cube. That's my answer. Just in case मान लो आपको कन्फ्यूजन हो रही है, आपको नहीं समझ में आ रहा, ठीक है, तो आप क्या करो, आप ना इसको समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से आप इसको लिख लो eight t cube plus twenty seven r cube plus x की जगह टी लिख लो और y की जगह आर, ये कितना आ जाएगा thirty six t square r plus fifty four t r square. अब ठीक है, अब कोई कन्फ्यूजन नहीं। अब मैं इसको टू टी होल क्यूब लिख सकता हूँ और इसको मैं थ्री आर होल क्यूब लिख सकता हूँ, बाकी टर्म्स अभी छोड़ देते हैं। अब x की जगह मेरा आ गया टू टी और y की जगह मेरे पास क्या आ गया three r. Now I hope कि आपको समझ में आ गया कि मैं आपको क्या कहना चाहता हूँ। जस्ट इन केस आपको कोई कन्फ्यूजन हो कि यहाँ पे भी x है, यहाँ पे भी x है आइडेंटिटी में, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप आइडेंटिटी को अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते तो आप आइडेंटिटी को इस फॉर्म में लिख लो, a plus b whole cube is equal to a cube plus three a square b plus three a b square plus b cube. इस फॉर्म में लिख लो, तब भी आपको कभी कोई कन्फ्यूजन नहीं होगी। I hope आपको समझ में आ गया कि इस सम को कैसे सॉल्व करना है। जस्ट इन केस अभी भी कोई कन्फ्यूजन है, आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हो, I will try to answer. So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.